Gift City और Gujarat International Finance Tech City जो Gujarat के Capital गांधी नगर में स्थेत हैं ये इंडिया की First Kinfil Smart City है जो की Operational है और तो और ये इंडिया की First IFSC Smart City यानि International Financial Service Center के रूप से भी जानी जाती है तो आज के वीडियो में हम जानेंगे इस Gift City के बारे में और देखेंगे इसका latest progress बट वीडियो में आगे ब से informative वीडियो से लाते रहते हैं वेल्गेप City या Gujarat International Finance Tech City नेशनल हाइवे, मेट्रो और International Airport के साथ बहुत ही बढ़िया तरीके से कनेक्टेड होगा सबर्मती नदी के तर्पे बनी ये शहर National Highway 48 के साथ कनेक्टेड है यहां से सिर्फ 12 किलोमेटर के दूरी पे ही आता है सर्द सार बललभाई International Airport जो इस सिटी को सभी ग्लोबल कंट्रीज के साथ कनेक्ट करता है और तो और यहां बन रही मेट्रो लाइन के जरिए इन फ्यूचर कांधिनगर और एमदाबाद के छोटे-छोटे एरियास के साथ भी इस सिटी का कनेक्शन बैतर हो जाएगा इस पूरे प् फाइनेंस टेक सिटी ही नहीं बलकि बहुत सारे लेटेस्ट टेक्नलोजी भी यहां पी यूज किया जाएगा जैसे डिस्ट्रिक कुलिंग सिस्टम, आटोमेटेट वेस्ट कलेक्शन सिस्टम जो यहां के रिसिदेंट्स को एक बहतर लाइब देता है विल्ट गेप सिटी एक IGBC Platinum Certified City भी है जो पूरे इंडिया में ऐसा एक मात्र सिटी है और तो और इस सिटी को हाइस स्टैंडर्ड के साथ एनर्जी एफिशेंट और एन्वरिमेंटल फ्रेंड्ली तरीके से डिवलॉप किया जा रहा है गेप सिटी का 67% होगा कमर्शियल जोन, 22% होगा रेसिद मिनिस्टर थे और उनका ये दावा है कि ये सिटी एक ऐसा मात्रिम होगा जो इंडिया के एकोनोमिक ग्लोरी को एक अलगी स्थर पे पहुंचाएगा तो चलिए अब देखते हैं यहां का प्रोग्रेस फस्ट ये जो दोनो बिल्डिंग आप देख रहे हैं फस्ट वन इस किफ टावर वन और सेकंड वाला है इप टावर टू इंड दोनो की कंस्ट्रक्शन कम्प्लिट हो चुका हैं और दोनो ही बिल्डिंग ओपरेशनल है वेल इन दोनों बिल्डिंग की एप्रोक्स हाइड है अराउंड 122 मीटर गिफ टावर 1 में ओरकल बैंक और बरोदा जैसे बड़े-बड़े कमपनी अल्डेडी ओपरेशनल है वही गिफ टावर 2 पे टाटा जैसे बड़ी कमपनी ओपरेशनल है यह टावर है ATS Savvy प्रज्या टावर जो अल्रेडी कम्प्लीटेड है इसके बगल में यह है BIFC यानि Brigade International Financial Center टावर जो कम्प्लीट हो चुका है और NAC यानि National Stock Exchange का ओफिस भी इसी बिल्डिंग में ओपरेशनल है इसके बाद आता है हीरा नंदानी सिगनेचर टावर जो अल्रेडी ओपरेशनल है और यह एक कमर्शियल बिल्डिंग है यह जो अंडर कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग बन रहा है यहाँ पे State Bank of India का Local Head Office को ओपरेट किया जाएगा और इसके बगल में यह Grand Mercury 5 Star Hotel है जो अल्रेडी ओपरेशनल है उसके बाद यह बिल्डिंग आता है Bombay Stock Exchange का जो अल्रेडी कम्प्लीटेड है और यहाँ पे काम ओपरेशनल है इस टावर का नाम है The World Trade Center जो गुच्राट की First World Trade Center है और ऐसी चार्ट टावर और बनाये जाएगा इसका कम्प्लीशन टार्गेट है Around 2025 दिन यह जो बिल्डिंग आपको दिख रहा है यह है ट्रिस्टिक कोलिंग सिस्टेम का बिल्डिंग जो बनकर तैयार है वैल गेप सिटी में कोई भी बिल्डिंग या टावर में अलग से AC का सिटप या फिर इंस्टॉलेशन नहीं किया जाएगा सभी टावर पे इसी कुलिंग सिस्टेम के जरीए कुलिंग फेसिलेटिस प्रोवाइड किया जाएगा इस टावर का नाम है प्रेस्टीज टावर जो प्रेस्टीज ग्रूप द्वारा बनाया गया है और इसका भी निर्मान कंप्रेट हो चुका है और ये बिल्डिंग भी ऑपरेशनल है ये है STT data center जिसको data communications द्वारा operate किया जा रहा है इसका main काम है Gip City के अंदर network connectivity को बरकरार रखना अभी इस area पे residential buildings का काम चल रहा है जहाँ पे 33 माले का maximum tower बन रहा है और ये कुछराट में सबसे उची residential tower होगा ये building है Gip City club and business center जहाँ पे sports, restaurant, club, swimming, pool जैसे सभी recreational सुभी रहे रहेगी वैल इस club में entry पाने के लिए आपको यहाँ का membership लेना पड़ेगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं मेट्रो का काम already चल रहा है इस मेट्रो के जरीए Gip City को एमदाबाद और गांधी नेगर के चोटे-चोटे areas के साथ बढ़िया तरीके से connect किया जाएगा वैल Gip City को चार phases में develop किया जाएगा जिसका phase 1 and 2 already complete हो चुका है और phase 3 अभी progress में है जो most probably 2023 तक complete हो जाएगा और पूरी की पूरी Gip City का construction most probably 2030 तक complete हो जाएगा आपके कह रहा है इस project को लेकर comment करके जरूर बताए वीडियो अच्छा लगा तो एक like जरूर करे और चैनल पे नए हैं तो subscribe जरूर करे बाकी हम मिलेंगे अपने अगले फीडियो में देखने के लिए थन्यवाद